तो यारों आज की मूवी है the Villainess. ये एक South Korean action thriller movie है। तो चलो अब मूवी की कहानी पर आते हैं। तो मूवी की शुरुआत में हम एक सात साल की बच्ची को देखते हैं जिसका नाम मिया होता है और उसके फादर को किसी ने जान से मार दिया था, जिसे कि वो बेड के नीचे छुपकर देख रही थी। उसे उस हत्यारे की आवाज़ तो सुनाई देती है पर वो उसके चेहरे को नहीं देख पाती है, बस उसे सीटी बजाते हुए सुन पाती है। और तभी किलर दोबारा उस रूम के अंदर आता है और हमें पता चलता है उस किलर का नाम डेविड होता है। असल में डेविड मिया के पिताजी का दोस्त होता है और मिया के पिताजी ने एक डायमंड को चुराया था और शायद इसी कारण से डेविड और उसके साथियों ने मिया के पिताजी को टपका दिया था। उसके पिताजी को मारने के बाद भी उन्हें वो डायमंड कहीं पर नहीं मिलता है। और तभी डेविड को बेड के नीचे छिपी हुई मिया दिख जाती है और वो उसे पकड़ लेता है और फिर उसे बेच देता है। वहाँ उसके साथ गलत काम होने ही वाला था, तभी वहाँ पर एक बुक नाम का बंदा आता है और उसे बचा लेता है। उसके बाद बुक मिया को तेरह सालों तक पालता है और इसी दौरान हम देख पाते हैं कि वो मिया को ट्रेनिंग देता है असासियन बनने का और इसी बीच मिया बीस साल की हो जाती है। वहीं अगले सीन में हम देखते हैं कि बुक मिया के ऊपर एक टैटू बना रहा था। वहीं पर मिया उसे कहती है कि मेरी ज़िंदगी का सिर्फ एक ही मकसद है, अपने पिताजी की मौत का बदला लेना। वहीं आगे हम देख पाते हैं कि मिया एक खतरनाक असासियन बन चुकी होती है और वो अपने पिताजी के कातिल डेविड के पीछे भाग रही होती है उसे पकड़कर उसे जान से मारने के लिए, पर वो ही खुद उनके जाल में फंस जाती है और डेविड और उसके आदमी मिया को पकड़ लेते हैं और उसे पकड़कर उसे बांध दिया जाता है। वहीं पर डेविड मिया को बताता है कि उसने उसके पिताजी को नहीं मारा है और अगर तुम्हें इस बात का भरोसा नहीं है तो ऊपर जाकर तुम उसी से पूछ लो। वो मिया को मारने ही वाला होता है और तभी वहाँ पर बुक आकर उसे बचा लेता है और डेविड और उसके सभी आदमियों को निपटा देता है। फिर हम देख पाते हैं कि मिया को बुक से प्यार हो जाता है और फिर दोनों शादी कर लेते हैं और शादी के बाद दोनों सियोल हनीमून के लिए जाते हैं। वहीं पर वो दोनों एक जगह डिनर कर रहे होते हैं और तभी बुक को एक कॉल आता है कि चोई को किडनैप कर लिया गया है। तो फिर बुक मिया से कहता है कि उसे वहां से जाना होगा। असल में चोई बुक का एक पार्टनर होता है। तो फिर मिया भी उसके साथ जाने के लिए जिद करती है पर बुक उसे रोक देता है। वहीं बाद में हम देख पाते हैं कि मिया से मिलने चोई आता है और चोई मिया को बुक की लाश दिखाता है और उसे बताता है कि मुझे तुम्हारे फादर का कातिल मिल गया था और उसे ही मैं मारने गया था, पर मुझे ही पकड़ लिया गया और फिर मुझे बचाते हुए बुक वहीं पर मारा गया। वहीं पर हम देख पाते हैं कि बुक की लाश की शक्ल बुरी तरह से बिगड़ी हुई थी और उस लाश को देख मिया को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो तुरंत जाकर सारे के सारे गैंगस्टर्स को मारने लगती है। वो एक बिल्डिंग में घुसती है और एक एक करके सबको भयानक तरीकों से मारने लगती है।
ये फाइट सीक्वेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है, आप इसे अगर मूवी में देखेंगे ना तो बड़ा मज़ा आएगा। वहाँ पर सबको निपटाने के बाद वो एक खिड़की से नीचे कूदती है, पर वहाँ पर पहले से ही पुलिस वाले उसका इंतजार कर रहे होते हैं और वे लोग उसे पकड़ लेते हैं। फिर मियाँ को पकड़कर एक फैकल्टी में ले जाया जाता है, जहाँ पर उसे बेहोश करके उसका प्लास्टिक सर्जरी किया जाता है। वहीं उसके बाद एक दिन वो इस फैकल्टी से भागने की कोशिश करती है और यहाँ हम देख पाते हैं कि उस जगह पर बहुत सारे कमरे थे और सीसीटीवी में मियाँ को वहाँ से भागते देख सभी वहाँ के वर्कर हंसने लगते हैं। वहीं मियाँ भागते हुए एक कमरे में पहुँचती है, जहाँ वो दूसरी लड़की को वहाँ से बाहर निकलने का रास्ता पूछती है। तो फिर वो लड़की मियाँ को भागने का रास्ता दिखाती है, पर जैसे ही मियाँ वहाँ से आगे की ओर जंप करती है, वो लड़की मियाँ को शूट कर देती है और फिर मियाँ को दोबारा से पकड़ लिया जाता है। तब हमें पता चलता है कि वो लड़की एक South Korean इंटेलिजेंस एजेंसी की हेड थी और उसका नाम मिंग था। वहीं पर मिंग मियाँ को कहती है कि हमने तुम्हारी नई आइडेंटिटी बनाई है और तुम्हारा फेक डेथ दुनिया को दिखा दिया है। तो इस पर मियाँ कहती है कि इन सब बातों से मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता, तुम मुझे मार दो। वहीं पर मिंग मियाँ को कहती है कि तुम प्रेग्नेंट हो और क्या तुम चाहती हो कि तुम अपने साथ अपने बच्चे को भी मार दो। आगे मिंग कहती है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक ऑफर है कि हम तुम्हें ट्रेनिंग देंगे और तुम्हें एक एजेंट बनाएंगे, तुम मेरे लिए दस साल तक काम करो और फिर उसके बाद तुम्हें ज़िंदगी भर की पेंशन और रहने के लिए जगह और आज़ादी मिलेगी। तो फिर मियाँ इस बात से मान जाती है और वहीं ट्रेनिंग के बीच मियाँ एक बच्ची को जन्म देती है और फिर मियाँ अपने कंधे से उस टैटू को भी इरेज करवा देती है जिसे कि बुक ने बनवाया था। उसके बाद हम देखते हैं कि मियाँ को उसका पहला असाइनमेंट मिलता है और इसी बीच मियाँ की बेटी भी आठ साल की हो जाती है और मिंग उससे कहती है कि अगर तुमने इस असाइनमेंट को अच्छी तरह से पूरा कर लिया तो तुम फ्री हो जाओगी और तुम बाहर रह सकती हो, पर उसके बाद भी तुम्हें हमारे लिए काम करते रहना होगा। तो फिर मियाँ अपने असाइनमेंट में दिए गए आदमी को उसके घर में घुसकर मार देती है और तभी उस बंदे के आदमी मियाँ के पीछे लग जाते हैं और ये फाइट सीन भी बहुत अच्छा है, इसे देखकर आपको जॉन विक थ्री की याद आ जाएगी। इसके बाद मियाँ वहाँ से किसी तरह से बचकर निकल जाती है। वहीं असाइनमेंट पूरा हो जाने के कारण मियाँ को फ्री कर दिया जाता है और उसके लिए मिंग एक फ्लैट का इंतजाम करवाती है। वहीं पर मियाँ पर नज़र रखने के लिए एक किम नाम के बंदे को उसका पड़ोसी बनाकर भेज दिया जाता है और इस बारे में मियाँ को घंटा पता नहीं होता है। वहीं पर किम मियाँ से दोस्ती करने की कोशिश करता है, पर मियाँ को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है कि आखिर कोई आदमी जिसे कि वो जानती ही नहीं है वो उससे दोस्ती क्यों करना चाहता है। तो फिर मियाँ मिंग को किम के बारे में पता लगाने को कहती है, क्योंकि वो खुद अनजान थी कि मिंग ने ही किम को उस पर नज़र रखने के लिए वहाँ भेजा था। तो फिर मिंग बताती है कि किम एक तैंतीस साल का आदमी है जिसकी वाइफ की तीन साल पहले ही डेथ हो चुकी है। उसके बाद काफ़ी दिन बीत जाता है और किम की अच्छाई देख मियाँ उसे अपना दोस्त बना लेती है और एक दिन वो अपने साथ किम को प्ले में चलने के लिए कहती है। वहीं पर प्ले के बाद दोनों डिनर पर जाते हैं। वहीं पर किम की टाई को देख मियाँ को अपने एक्स हस्बैंड बुक की याद आ जाती है। टाइम बीतता है और फिर मियाँ को किम से प्यार हो जाता है और एक रात वो दोनों इंटीमेट हो रहे थे और तभी मियाँ को एक कॉल आता है और उसे कहीं जाना पड़ता है। मियाँ और उसकी एक दोस्त अपने एक मिशन के लिए जाते हैं, जिसमें उन दोनों को एक बंदे के फ़ोन से कुछ जानकारियाँ हासिल करनी थी, पर उस मिशन पे मियाँ की वो दोस्त मारी जाती है। वहीं अगले दिन मियाँ अपनी बॉस से कहती है कि वो शादी करना चाहती है, वो भी किम से, क्योंकि अगर किसी मिशन में उसकी जान चली गई तो उसकी बेटी को देखने वाला कोई तो होना चाहिए। तो फिर उसकी बॉस एक हॉल और बहुत सारे नकली रिश्तेदार को अरेंज करवाती है। वहीं पर मियाँ और किम शादी कर लेते हैं। वहीं पर उसकी बॉस मियाँ को कॉल करती है और कहती है कि वॉशरूम में जल्दी से जाओ, वहीं पर एक गन होगी जिसका यूज़ करके बाहर खड़े एक चश्मे वाले आदमी को तुम टपका दो। और तभी वो नोटिस करती है कि ये चश्मे वाला बंदा उसके एक्स हस्बैंड बुक जैसा दिख रहा है, जो कि मर चुका था, और इसी कारण हड़बड़ी में मियाँ का शॉट मिस हो जाता है और वो चश्मे वाला बंदा वहाँ से भाग जाता है। वहीं अगले सीन में मियाँ की शादी हो जाती है और इसी बीच वो यही सब सोच रही थी कि आखिर वो बंदा था कौन। अब मियाँ का टारगेट मिस हो गया था, इसी कारण उसकी बॉस इस काम को उसकी एक कंपटीटर जून को दे देती है। जून हमेशा से मियाँ से आगे निकलना चाहती थी, पर वो कभी निकल नहीं पाती, तो अब उसके पास एक सुनहरा मौका था। वहीं बुक जैसा दिखने वाला इंसान उस जगह पर आता है जहाँ पर मियाँ ने उससे शूट करने की कोशिश की थी और वो उस जगह का जायजा लेता है। फिर वो इंसान मियाँ की शादी वाला वीडियो को देखता है, तब वो मियाँ को देखकर सोचता है कि उसने इस लड़की को कहीं तो देखा है। वो मियाँ को इसीलिए नहीं पहचान पाता है क्योंकि मियाँ की प्लास्टिक सर्जरी हो चुकी थी, तो पुराने लोग प्लास्टिक सर्जरी के कारण मियाँ को पहचान ही नहीं पाते। वहीं अगले सीन में मियाँ और किम डिनर के लिए गए होते हैं। वहीं पर अचानक किम को एक कॉल आता है, तो वो बात करने चला जाता है और तभी बुक जैसा दिखने वाला बंदा वहाँ पर आता है और मियाँ से बात करने की कोशिश करता है। वहाँ मियाँ कहती है कि मुझे अकेला छोड़ दो, तो वो बुक जैसा दिखने वाला आदमी कहता है कि मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता हूँ, और फिर वो मियाँ से थोड़ी बहुत बात करता है और फिर वहाँ से चला जाता है। वहीं वॉशरूम में किम अपनी बॉस मिंग से बात कर रहा होता है तो वो अनजान बंदा उसकी रिकॉर्डिंग कर लेता है। वहीं आगे के सीन में हम देखते हैं कि मिंग मियाँ को कहती है कि तुमने पिछली बार अपनी मिशन को अच्छे से नहीं किया था और अगर इस बार भी तुमने गलती की तो इसका अंजाम तुम्हारी फैमिली को भुगतना होगा। वहीं पर मियाँ बुक के पुराने वाले फुटेजेस से नए वाले बुक के फुटेजेस को मैच करती है और फुटेजेस मैच हो जाती है, मतलब कि ये नया वाला बंदा बुक ही था।
और वो मरा नहीं था, पर वो मियाँ से क्यों दूर गया, इस बात का जवाब हमें आगे पता चलेगा। फिर हम देखते हैं कि मियाँ को एक लेटर आता है, तो फिर उस लेटर को पढ़कर मियाँ एक जगह पर जाती है जहां पर मियाँ को किम और मिंग की बातों का रिकॉर्डिंग मिलता है, जहां पर मिंग कह रही होती है कि किम तुम भूलो मत कि तुम्हारी शादी केवल एक मिशन का हिस्सा बस है। और इस बात को सुनकर मियाँ को बहुत ज़्यादा दुख होता है कि किम एक धोखेबाज है और साथ ही मिंग भी। इसी कारण वो बुक को एक बात बता देती है कि जून उसे मारने आ रही है। तो फिर बुक और उसके आदमी जून को पकड़ लेते हैं। जून के गले में एक कैमरा था जिसके कारण मिंग को पता चल जाता है कि जून पकड़ी गई है और वो किम को ये बात बता देती है कि उसे बुक को मारना होगा अगर मियाँ को जिंदा देखना है तो। अगले दिन मियाँ मिंग से मिलती है और मिंग उससे कहती है कि तुम अपना काम पूरा करो तभी तुम्हारी फैमिली ठीक रहेगी। तो फिर मियाँ कहती है कि आज घंटा का फैमिली, वही फैमिली जिसमें मेरा हस्बैंड तुम्हारे लिए काम करता है। तो फिर हम देखते हैं कि मियाँ और मिंग गाड़ी में कहीं जा रहे होते हैं और तभी कोई उनकी गाड़ी पर हमला करता है। तो हम देख पाते हैं कि वो बुक है और बुक मियाँ को अपने साथ ले जाता है और मियाँ और बुक दोबारा से साथ हो जाते हैं। मियाँ अपने घर की ओर जा रही थी अपनी बेटी को किम से लेने के लिए, तभी वो देखती है कि उसके कमरे में एक ब्लास्ट हो गया है और वहां से किम उसकी बेटी को लेकर नीचे गिर जाता है और दोनों की वहां पर गिरकर मौत हो जाती है। अब ये देख मियाँ गुस्से से पागल हो जाती है कि आखिर किम और उसकी बेटी को किसने मारा। तो फिर वो वहां से सीधे मिंग के पास जाती है उसे हमेशा के लिए खत्म करने के लिए, क्योंकि उसी के कारण उसकी जिंदगी में ये सब चल रहा है और उसके अनुसार मिंग ने ही उसकी बेटी और किम को मरवाया है। मिंग से मिलकर मियाँ कहती है कि आखिर तुमने क्यों मेरी फैमिली को मार दिया। तो फिर मिंग वहां पर कहती है कि आखिर तुम्हें समझ में क्यों नहीं आ रहा है कि मैं तुम्हारी दुश्मन नहीं हूँ, ये तुम्हारे दुश्मन हैं। और फिर मिंग मियाँ को एक वीडियो दिखाती है। उस वीडियो में मियाँ देखती है कि किम और उसकी बच्ची कहीं से घर आते हैं, पर वहाँ पर बुक के आदमी पहले से ही मौजूद थे और वो किम को घायल कर देते हैं और उसके बाद उसके घर पर टाइम बम लगाकर वहाँ से चले जाते हैं। किम बेहोश था और जैसे ही वो जागता है और वहाँ पर बम देखकर बच्ची को लेकर भागने की कोशिश करता है, तभी अचानक बम ब्लास्ट हो जाता है और इसी में वो दोनों बालकनी से नीचे गिरकर मारे जाते हैं। और हम व्यूअर यहाँ पर समझ जाते हैं कि ये सब जो कुछ भी हो रहा है इन सब के पीछे का मास्टरमाइंड बुक ही है। अब ये फुटेज सबको देखकर मियाँ आग बबूला हो जाती है और फिर वो बुक को मारने के लिए निकल जाती है। वहीं पर मिंग मियाँ को एक और बात बताती है कि किम उससे सच्चा प्यार करता था और उसने कोई नाटक या फिर मिशन के लिए उससे शादी नहीं की थी। वहीं अगले सीन में हम देख पाते हैं कि मियाँ बुक के अड्डे पर पहुंच जाती है और उसके सारे आदमी को चुन चुन कर मारने लगती है। वहीं पर सबको मारने के बाद वो बुक से पूछती है।
कि क्या तुमने कभी भी थोड़ा सा भी मुझसे प्यार किया है? तो फिर बुक वहाँ पर बताता है, हाँ मैंने किया था, पर सिर्फ मजबूरी में, क्योंकि मैंने तुम्हारे पिताजी को मारा था और तुम्हें अनाथ बना दिया था। और यहाँ मूवी का क्लाइमैक्स रिवील होता है कि मिया के फादर को डेविड और उसके आदमियों ने नहीं बल्कि बुक ने मारा था। और मौके का फायदा उठाकर जब डेविड ने मिया को बेच दिया था तो बुक को गिल्टी महसूस होता है कि बेचारी बच्ची के साथ और, और क्या क्या होगा, इसीलिए उसने उसे बचाकर अपने पास रख लिया था। पर इसमें भी उसका ही मतलब था। वो मिया को एक assassin की तरह ट्रेन करता है क्योंकि वो जानता था कि जैसे ही मिया बड़ी होगी वो बदले की आग में डेविड और उसकी पूरी गैंग को मार देगी और उसके बाद वो मिया का फायदा उठाकर अपने अपोनेंट्स गैंग वालों को भी मरवा देगा। तो फिर इस बात को सुनकर मिया कहती है कि तुमने मेरी पूरी जिंदगी को बर्बाद कर दी है और इसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी। पर बुक वहां से भाग जाता है और मिया भी उसके पीछे भागती है और एक बस में घुस जाती है। वहां पर मिया बुक को भयंकर टाइप से मारती है और अंत में उसकी जान ले लेती है और फिर उस बस से बाहर निकलती है और बाहर वो देखती है कि पुलिस वाले उसका इंतजार कर रहे हैं और वो एक शैतानी हंसी हंसती है, मतलब कि मिया की जिंदगी अब पूरी तरह से बर्बाद है। और ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो यारों, इस मूवी की एक्शन और एक्टिंग बहुत ही लाजवाब है। इसमें वन स्क्रीन शॉट बहुत ज़्यादा मस्त है। आपको ये मूवी ज़रूर देखना चाहिए। मेन तो इसकी फाइटिंग आपको देखना चाहिए। और आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ दोस्तों आपको मेरा एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन वीडियो पर। तब तक के लिए बाय।